Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आपका फेवरेट लेक्चर जिसकी सीरीज मैं कंटिन्यूअस चला रहा हूं, that is a weekly current affairs, वो मैं आपके सामने लेके आ गया हूं। याद रखिएगा ये लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके कमिंग एग्जाम्स में। ओके, और आज जो मैं वीक कवर करने वाला हूं that is 11th Feb से लेके 18th Feb तक की जितनी भी current affairs है वो सारी मैं आपको एक सिंगल लेक्चर में बताने वाला हूं। और एग्जाम के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है, एंड तक जरूर देखना। याद रखिएगा एक एक क्वेश्चन इसका एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। आप देखिए लेक्चर, आप खुद समझ जाएंगे इसका यूज क्या है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं weekly current affairs की एमसीक्यू फॉर्म में इस वीक 11th Feb से 18th Feb में क्या-क्या चीजें न्यूज में रही। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैं इसलिए भी पूछ रहा हूं क्योंकि यूपीएससी 2023 में क्वेश्चन आया था, अगर जिसने पेपर दिया होगा या पेपर देखा भी होगा, चेस ओलंपियाड से आपने क्वेश्चन देखा होगा। तो अभी वापस ये न्यूज में क्यों है वो मैं बताता हूं। 2023 में तो क्वेश्चन आ चुका है, फिर से आने के चांसेस हैं। To which country did Union Sports Minister Anurag Singh Thakur hand over the chess Olympiad torch? Actually क्या हुआ था, फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड 2023 में इंडिया में चेन्नई में हुआ था। ओके, अब जो अगला होने वाला है तो इंडिया ही टॉर्च देगा अगली कंट्री को। ओके, मतलब जो फोर्टी फिफ्थ चेस ओलंपियाड 2024 में होने वाला है वो कहां होने वाला है, क्योंकि उसी को हमने टॉर्च दिया होगा। ओके, तो ऑप्शंस आपके सामने हैं। ओके, इसका करेक्ट आंसर जो that is option number B, Hungary. तो हंगरी कैपिटल याद रखिए बुदापेस्ट, ये भी याद रखना आपको। तो देख सकते हैं यहाँ पर आंसर क्या मैंने देखिए डिस्क्रिप्शन भी लिख दिया है कि फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड 2023 का चेन्नई में हुआ था, इसलिए एग्जाम में भी क्वेश्चन आया था। और फोर्टी फिफ्थ का होने वाला बुदापेस्ट, that is Hungary में। तो इसका आंसर क्या हो गया, that is Hungary. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप देख रहे हैं ना, क्वेश्चन डायरेक्ट भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि फोर्टी फिफ्थ चेस ओलंपियाड कहां हो रहा है या चेस ओलंपियाड 2024 कहां हो रहा है, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। बड़ा फेमस क्वेश्चन अगेन एग्जाम में आएगा, आपको पता है अभी यूपीपीसीएस का पेपर है, एमपीपीएससी का पेपर है, यूपीएससी का एग्जाम आ गया, नोटिफिकेशन आ गया, सारे एग्जाम्स आपके सामने हैं। ओके, आपने सबके फॉर्म फिलअप किए होंगे और अब current affairs जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है एग्जाम के लिए, उसके लिए क्वेश्चंस मिलना बहुत डिफिकल्ट है, इसलिए मेरी सीरीज को आप फॉलो करिए। ओके, सेकंड क्वेश्चन क्या है कि जनरल बिपिन रावत, आप सबने सुना होगा, इंडिया के पहले सीडीएस थे, that is chief defence staff. उनकी अभी रिसेंटली याद रखिएगा इंडिया की पहली, इंडिया फर्स्ट सीडीएस की, मतलब in which city was statue of general Bipin Rawat, India first CDS जो थे उनके अभी रिसेंटली राजनाथ सिंह ने उनकी मूर्ति जो है उसको ओपन किया है, इनॉग्रेट किया, अनवील किया है। तो कहां पे अनवील किया है, तो इंपॉर्टेंट है। बिपिन रावत जी की मैं बात करूं तो आपको उत्तराखंड दिमाग में जरूर आता होगा, वहीं से वो बिलोंग करते थे। तो करेक्ट आंसर जो है that is Dehradun, that is option number D. Okay, और आप सबको पता होगा उत्तराखंड में जो सीएम है एट प्रेजेंट वो कौन है, that is Pushkar Singh Dhami. तो उनके साथ राजनाथ सिंह ने इस मूर्ति को अनरिवील किया है। Again a very important question. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है, आप मेरे सामने यहाँ पे कुछ देख रहे होंगे, that, that is नींबू, याद रखिएगा। सो काजी नींबू, ये अभी रिसेंटली किसी स्टेट ने डिक्लेयर किया है अपना स्टेट फ्रूट काजी नींबू को। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा आपने देखा है यूपीएससी में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं कि स्टेट बटरफ्लाई डिक्लेयर किया गया है, अगर आपको याद होगा तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। मुझे ये सब क्वेश्चंस इसलिए पता है क्योंकि मैं हर एग्जाम के क्वेश्चंस आपको कराता हूं, चाहे वो यूपीएससी हो, चाहे वो बिलो एग्जाम स्टेट लेवल के भी एग्जाम्स हो, हर सबके क्वेश्चन कराता हूं, इसलिए मुझे सारे क्वेश्चंस पता है कि किस तरह क्वेश्चंस होते हैं। ओके, इसीलिए आप देखते हैं मैं लेक्चर से क्वेश्चन इतने ज़्यादा एग्जाम्स में क्यों आते हैं, क्योंकि मुझे पता रहता है किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ओके, और मैं उसी पैटर्न को फॉलो करता हूं और क्वेश्चंस भी उसी तरह फ्रेम करता हूं। ठीक है, तो यही रीजन है एग्जाम में आपके मेरे लेक्चर से क्वेश्चन आने के। ओके, चलिए, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है असम। और असम के सीएम आप सबको पता, आप लोगों को मामा के नाम से जानते हैं। कमेंट बॉक्स में मुझे आप असम के गवर्नर का नाम बताइए, क्योंकि याद रखिएगा असम इसका आंसर है, तो असम के गवर्नर का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। अब जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है that is question number fourth, ये भी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है इंडिया और कतर से रिलेटेड। अब मैं आपको बता दूं, कतर इस बार बहुत न्यूज़ में इंडिया के रिलेशन बहुत अच्छे चल रहे हैं कतर से, तो आपको याद रखना है एक बार मिडिल ईस्ट का मैप जरूर देख लेना। ओके, और कतर को जरूर देखना है, क्योंकि मिडिल ईस्ट इस बार मेरे को मानना है मिडिल ईस्ट से मैपिंग से क्वेश्चन जरूर आ सकता है, तो मिडिल ईस्ट जरूर एक बार आप मैप में देख लीजिएगा। क्वेश्चन यहां पर क्या है, What was the reason for the detention of Indian Navy? आठ इंडियन नेवी को डिटेन कर लिया था किसने? कतर ने। ओके, और उनको फिर फाइनली कोर्ट में गए, उनको डेथ पेनल्टी भी मिल गई और फाइनली अब उनको रिहा कर दिया गया है। तो इससे ये समझ में आ रहा है इंडिया की डिप्लोमेसी का बहुत स्ट्रांग है, उन्होंने वहां पे जिनको डेथ पेनल्टी भी मिल गई थी उनको भी इंडिया वापस बुला लिया है। ओके, तो क्वेश्चन है कि क्या रीजन था कि उनको कतर ने डिटेन कर लिया था, पहला क्वेश्चन तो ये। ओके, तो ऑप्शंस आपके सामने दिए हैं कि वो आठ मिलिट्री पर्सन में क्या इल्जाम लगे थे कि उन्होंने ये काम किया, तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, that is espionage. याद रखिए एस्पियोनेज की अगर मैं बात करूं तो याद रखिएगा अगर कोई कंट्री के कोई आप डॉक्यूमेंट्स लीक करते हैं दूसरी कंट्री को तो उस पर आप पे चार्जेस लगते हैं, दैट इज एस्पियोनेज के। ओके, और उनके पास ये इल्जाम था कि वो कतर में रह के इसराइल को हेल्प कर रहे हैं। ओके, इसके चार्जेस लगे थे, उन पर डेथ पेनल्टी भी दी गई, बट फाइनली उसको इंडिया ने रिहा करा लिया। That's a great step by Indian government. Okay, तो आप यहां पर देख सकते हैं मैंने लिखा कि अक्टूबर 2023 में उनको एक्यूज कर दिया गया था, मतलब कतर ने सेंटेंस दे दिया था डेथ को, बट फाइनली उनको रिलीज कर दिया गया है, उनकी पेनल्टीज को हटा दिया गया है, तो ये भी एक बहुत बड़ा स्टेप है। ओके, इसलिए इंडिया कतर के रिलेशन अभी न्यूज में है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Which country has overtaken Japan as a world third largest economy? Okay, अब जापान जो वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी थी अब वो फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी हो गई है क्योंकि एक कंट्री ने जापान को पीछे कर दिया है। ओके, इसका करेक्ट आंसर क्या है, किस कंट्री ने जापान को पीछे कर दिया है? और करेक्ट आंसर है जर्मनी। तो रैंक थर्ड पे आ गई है जर्मनी, रैंक फोर्थ पे चला गया है क्या आपका जापान। और आपने मोदी जी के मुंह से बहुत बार सुना होगा कि मैंने इलेवेंथ लार्जेस्ट इकोनॉमी से इंडिया को फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बना दी है। तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है, फर्स्ट कौन सी, India is a fifth largest economy, याद रखिएगा। मैं आपको यहाँ पे डायग्राम दिखाई तो वो दिखाता हूँ डायग्राम, जिससे आपको याद रहेगा। रैंक वन पर है यूएसए, रैंक टू पे है चाइना, और अब हो गई है रैंक थ्री पे जर्मनी, फोर्थ पे जापान और फिफ्थ पे इंडिया। तो जर्मनी ने अभी जापान को पीछे किया, ये आपको याद रखना है। ओके, और इंडिया फिफ्थ रैंक पर है, इसलिए मोदी जी बार बार फिफ्थ नंबर ये बार बार बताते भी रहते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स।
अभी आपको पता है इंडिया और इंग्लैंड का टेस्ट मैच चल रहा है, थर्ड टेस्ट मैच चल रहा है। तो मैंने पूछा है who is the only Indian cricketer to have taken 500 wickets in test cricket before Ashwin. मतलब अभी रिसेंटली अश्विन ने 500 टेस्ट विकेट्स ले लिए हैं, बट उससे पहले अभी तक सिर्फ एक ही क्रिकेटर है टेस्ट इंडियन क्रिकेटर जिसने 500 से ज़्यादा विकेट लिए हैं। इंडियन टीम की मैं बात कर रहा हूँ। ओके, तो उसका नाम क्या है? ऑप्शन है विराट कोहली। अरे विराट कोहली बॉलर कहाँ है, तो, तो कट कर दीजिए। सचिन तेंदुलकर ये भी नहीं है। रोहित शर्मा, अरे ऑप्शन इतने गंदे दिए मैंने, करेक्ट आंसर है अनिल कुंबले। ओके, अगर मैं आपको लिस्ट बताऊं तो अभी तक टेस्ट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले प्लेयर हैं अनिल कुंबले, देख सकते हैं 619 विकेट्स ले चुके हैं। ओके, तो ये रैंक 1 पर है। ओके, तो इसलिए आंसर इसका अनिल कुंबले था जिन्होंने 500 टेस्ट विकेट अश्विन से पहले ले लिए। अभी रिसेंटली अश्विन ने लिए, इसलिए अश्विन न्यूज़ में है। ओके, और थर्ड नंबर पे आप देख रहे हैं कपिल देव। ओके, <coughs> तो ये है most test wickets for India, India की तरफ से जिसने लिए। ओके, तो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अ, अभी recently one forty fifth birth anniversary celebrate की गई सरोजिनी नायडू की, और जिस दिन उनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है उस दिन हम सेलिब्रेट करते हैं नेशनल वुमेन्स डे। ओके, तो पूछा गया नेशनल वुमेन्स डे कब मनाते हैं, या इस बार की सरोजिनी नायडू की वन फोर्टी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी कब सेलिब्रेट की गई है। तो इसका करेक्ट आंसर जो है फेब की करंट अफेयर है, तो करेक्ट आंसर 13th Feb, याद रखिएगा 13th Feb is the correct answer. आप सबको बताओगे इनको हम नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। ओके, कभी डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे, ऐसे भी हो सकता है नेशनल वुमेन्स डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं, तो आंसर थर्टींथ, 13th Feb. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अभी एक रिसेंटली स्कीम प्रधानमंत्री ने लॉन्च की, बहुत न्यूज में भी है, पीएम सूर्य घर, दैट इज मुफ्त बिजली योजना। ओके, तो ऑब्जेक्टिव क्या है पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का ऑब्जेक्टिव क्या है? पहला लिखा हुआ है फ्री वाटर सप्लाई करें, अरे नहीं इलेक्ट्रिसिटी की बात कर रहा है, बिजली बोल रहा है तो ये तो हो ही नहीं सकता। प्रमोट रूफटॉप गार्डनिंग, ये भी नहीं है। Light up 1 crore household with free electricity, बिल्कुल सही बात है, 1 करोड़ हाउस होल्ड जो याद रखिए रूफटॉप पे सोलर पैनल लगाएगा, ओके, उनको 300 unit per month free electricity दी जाएगी। ओके, इसमें लोग सोलर, सोलर पैनल्स जो हैं अपने घर में भी लगाएं। तो इसका correct answer option number C है। याद रखिएगा इजी क्वेश्चन मैंने पूछा है, बट ये स्कीम बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा current affairs में न्यूज़ में है कि where was recently discovered ancient stone wall located. Ancient stone wall located अभी रिसेंटली डिक्लेयर, अभी फाइंड आउट हुआ है, देखा है 10,000 ईयर्स पुरानी ये, अ, स्टोन वॉल है जो अभी मिली है। अब ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी बहुत फ्रेम करता है, ठीक है, कि रिसेंटली न्यूज़ में है, ये कहाँ मिली है। अब आप देख रहे हैं ऑप्शन क्या है, पैसिफिक ओशन, बाल्टिक सी, ऐसे करके ऑप्शन दिए हो, North Sea, Mediterranean Sea. Direct static question का करेक्ट आंसर है बाल्टिक सी। जिसको बाल्टिक सी की लोकेशन नहीं पता, पोलैंड देखना, यूरोप का मैप देखना, पोलैंड के ऊपर देखना, या आप स्वीडन के ईस्ट साइड में देखना, आपको बाल्टिक सी दिख जाएगी जो कि इंपॉर्टेंट सी है। ओके, और यहीं पर आप देखेंगे न्यूज में भी है, हिंदू में आया था, discovery of ancient stone wall in Baltic Sea potentially over 10,000 years old. तो इसलिए ये न्यूज में है, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। This is again a very famous question. What city is launching there, which city is launching the world first air taxi service? याद रखिएगा वर्ल्ड की पहली एयर टैक्सी सर्विस किसने लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने। अब देखिए एयर टैक्सी मतलब आप टैक्सी, अब यहाँ पर टैक्सी तो मिलती नहीं, वहाँ देखिए एयर टैक्सी भी मिल रही है। तो कभी टाइम मिले तो ज़रूर जाइएगा दुबई, क्योंकि करेक्ट आंसर दुबई ने लॉन्च किया है और दुबई में एयर टैक्सी सर्विस का भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं। तो correct answer that is option number B, Dubai. और याद रखिएगा ये जो एग्रीमेंट है ये साइन वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट भी चल रही है 2024, तो इसीलिए वहीं पर याद रखिए दुबई ने वर्ल्ड पहला एयर टैक्सी जो है वो सर्विसेज भी लॉन्च की है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है। What is the significance of BAPS मंदिर इन अबू धाबी? अब देखिए ये BAPS, I think ये कोई पूछता है BAPS मंदिर कहां पर है, सब बताए थे अबू धाबी, मोदी जी भी वहां पर गए थे। बट क्वेश्चन ये इसका सिग्निफिकेंस क्या है? क्या ये लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल है मिडिल ईस्ट का? ठीक है, first traditional Hindu stone temple है मिडिल ईस्ट का, मॉडर्न आर्किटेक्चर मार्वल है, dedicated promotion unity in Indian community, क्या है ये? तो याद रखिएगा it is the first traditional Hindu stone temple in Middle East. Largest नहीं है, पहला ट्रेडिशनल हिंदू स्टोन टेम्पल है मिडिल ईस्ट का, तो इसलिए न्यूज में है। यार ये भी पूछ सकते हैं आपसे कि बाप्स मंदिर जो है, BAPS मंदिर जो है वो कहाँ लोकेटेड है, तो answer would be Abu Dhabi. Okay, exam के लिए टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूज में चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्थ में आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में क्या अभी recently what makes the propose project at Kochi airport unique globally? Kochi में ऐसा कौन सा प्रोजेक्ट आ रहा है इसके, इसके जिसकी वजह से इसको ग्लोबली जाना जा रहा है, ऐसा क्या हो रहा है कोची के एयरपोर्ट में? ऑप्शंस है, I am directly going to the correct answers में आपको याद हो सके। पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट लग रहा है किसी एयरपोर्ट में, first green hydrogen plant in an airport, और वो होने वाला है कोची एयरपोर्ट, इसलिए कोची एयरपोर्ट न्यूज में है। मैं आपको बता दूं कोचिन एयरपोर्ट के साथ बीपीसीएल कोलैबोरेट कर रहा है और वर्ल्ड का पहला, not India, world first green hydrogen plant जो है वो एयरपोर्ट प्रीमाइस में लग रहा है कोची में, that is why Kochi is in news. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अभी ये ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, A P A R stand for, what does A P A R stand for? सीधा पूछा गया इसका फुल फॉर्म क्या है। मैं इसका मतलब भी आपको बताऊंगा, बट देखिए यहाँ पर फुल फॉर्म से लिखे हुए हैं और आपको करेक्ट बताना है। इसका फुल फॉर्म जो है that is option number A, automated permanent academic account registry, ये इसका फुल फॉर्म है। अब आप कहेंगे है क्या? ये है one student one identity card. मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, यहां पर इमेज बनी हुई है बट मैं आपको समझा देता हूं ये one student one identity card है क्या। Sorry, one nation one student ID, sorry one student one one nation and one student ID आप कह सकते हैं। मतलब पूरे इंडिया भर में वो आईडी आपकी लगेगी। इस आईडी में होगा क्या, ये एक डिजिटल आईडी रहेगी। याद रखिए जिस जो स्टूडेंट्स को मिलेगी, चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल से हो, चाहे वो प्राइवेट स्कूल से हो, चाहे कॉलेजेस से हो, उनकी एक, एक डिजिटल आईडी मिलेगी। इस डिजिटल आईडी एक तरीके से डिजिटल लॉकर का काम करेगी, जहां पर स्टूडेंट अपना एकेडमिक अचीवमेंट्स वगैरह मैनेज कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, वहां रखी जाएगी। और इवन आप students can collect academic credits जो आपके होते हैं, डिग्री होती है या जो भी रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन है वो भी आपको इस डिजिटल आईडी में आपके अपलोड हो जाएगी। तो ये एक one nation one student ID बनाई गई है जिसका नाम रखा गया है A P A A R, that is automated permanent academic account registry. इसलिए ये न्यूज़ में है, इसका फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ इलेक्टोरल बॉन्ड्स की। आपको पता होगा इलेक्टोरल बॉन्ड्स जो है 2018 में इंट्रोड्यूस किए गए थे, बट अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने क्या कर दिया है, what did Supreme Court do regarding the electoral bond scheme for political funding. In electoral bond से पॉलिटिकल फंडिंग की जाती थी पॉलिटिकल पार्टीज को, ओके, और जब वो फंडिंग करते थे तो ये नहीं पता चलता था किस पार्टी ने किसको कितना फंड दिया। ये आप जो फंड दे रहा है उसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं पता चलती थी, ठीक है, क्योंकि ऐसा माना था कि इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगी तो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को पता चल जाएगा, इसने उनको फंडिंग दी है और वो उसके साथ रिवेंज कर सकती, इसलिए उसका जो, जो सोर्स है, जो पैसे दे रहा है, उसका एनोनिमस रखा जाता था। ओके, तो ये पॉलिटिकल फंडिंग होती थी इलेक्टोरल बॉन्ड को, जो 2018 से इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। बट अभी सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, सुप्रीम कोर्ट ने इस स्कीम को इनवैलिडेट कर दिया है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर दिया है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसको इनवैलिडेट कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट की 5 जज बेंच थी जिसने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया। ये 2018 से इलेक्टोरल बॉन्ड चले आ रहे थे, ओके, और इलेक्टोरल बॉन्ड्स को इशू करता था State Bank of India, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं क्या पूछ रहा हूं, किस ग्राउंड में सुप्रीम कोर्ट ने इसको इलेक्टोरल बॉन्ड्स को डिक्लेयर किया है invalid as violating citizens right, कि ये सिटीजन्स के इस राइट को वॉयलेट करते हैं इसलिए हम इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल करते हैं। तो किसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने किया है? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। क्या प्राइवेसी का वॉयलेशन हो रहा था, राइट टू इन्फॉर्मेशन का, अनफेयर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फंड्स होते, क्या हो रहा था? एक्चुअली फंडामेंटल राइट आप देखेंगे आर्टिकल 19(1A, ठीक है, आपने पढ़ा होगा आर्टिकल 19(1A freedom of speech and expression, उसी के अंदर right to information, violation of right to information, मतलब जो सोर्स है जो पैसा दे रहा है उसके हमें इंफॉर्मेशन नहीं पता चल रही थी, इसी की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने 5 जज बेंच ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया है। ओके, तो ये आपको याद रखना, आर्टिकल भी याद रखना है, पूछ सकते हैं आपको आर्टिकल, ठीक है। फिफ्टीन फेब में न्यूज में था कि सुप्रीम कोर्ट ने इसको वॉइड डिक्लेयर किया, दैट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया है। ओके, चलिए नेक्स्ट, अभी आपको पता हो 2020 वर्ल्ड कप होने वाला है और कैप्टन डिक्लेयर कर दिया गया, रोहित शर्मा को डिक्लेयर कर दिया, अमित सॉरी जय शाह ने स्टेटमेंट दी है, बट मुझे लगता है कि देखते हैं क्या रोहित शर्मा कैप्टनसी करते हैं, क्योंकि हार्दिक पांड्या को इतने टाइम से हम कंटिन्यू कर रहे थे, मे बी अब हार्दिक पांड्या वाइस कैप्टन बन के जाएं। ओके, तो let's wait and watch, official भी डिक्लेयर हो जाएगा। बट 2020 वर्ल्ड कप जो होने वाला है 2024 में ये कहाँ होने वाला है? क्वेश्चन ये पूछा गया मैंने। सर करेक्ट आंसर यूएसए और कैरेबियन। लोग जनरली मार्क नहीं करते हैं यूएसए और कैरेबियन। मैं मेंस 2020 वर्ल्ड कप 2024 की बात कर रहा हूं जो कि होने वाला है यूएसए और Caribbean, that is West Indies में। ओके, करेक्ट आंसर मैंने आपको बता दिया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। पेटीएम बहुत न्यूज़ में है, ठीक है। अब आप लोग सोचोगे पेटीएम बंद होने वाला है, देखिए पेटीएम बंद नहीं होगा, पेटीएम पेमेंट बैंक है उस पर इशू चल रहा है। बट क्वेश्चन मैंने पूछा है पेटीएम से related he, who is the company operating Paytm payment bank, इसको ऑपरेट कौन कर रहा है पेटीएम पेमेंट बैंक को? ओके, ऑप्शंस आपके सामने हैं, पेटीएम ऑपरेट कर रहा है, ठीक है। तो आप हो सकता है बहुत लोग आते हैं सर पेटीएम ऑपरेट कर रहा है क्योंकि हमने यही सुना है। इसका करेक्ट आंसर है 197 कम्युनिकेशन, याद रखिए 197 कम्युनिकेशन जो है वो इसको ऑपरेट कर रहा है। ये आपको नहीं पता होगा इसलिए मैंने बताया। और अभी आरबीआई ने आपको पता होगा रिस्ट्रिक्शंस भी लगा दी हैं पेमेंट पेटीएम बैंक में, ये भी आपको याद रखना है। तो 197 कम्युनिकेशन, पेटीएम में कोई असर नहीं होगा। तो जो लोग सोचें पेटीएम बंद होने वाला, पेटीएम नहीं बंद होने वाला है, तो प्लीज़ आप लोग गलत अफवाहों में मत पड़िए। ओके, चलिए next, who is the current chief of Indian army. अभी ये इंडियन आर्मी के चीफ हैं, बहुत न्यूज़ में भी चल रहे हैं। ओके, तो इसलिए मैंने नाम पूछ लिया कौन है अभी इंडियन आर्मी के चीफ, सबको पता होना चाहिए मनोज पांडे जी हैं। ओके, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए नेवल चीफ कौन है, ठीक है, और एयरफोर्स के चीफ कौन है, दोनों की मुझे आप बताइए। मैंने आपको इंडियन, इंडियन, अ, आर्मी का बता दिया, नेवल और एयरफोर्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। क्यों मैंने क्वेश्चन पूछा करंट में, ये अभी recently army chief Manoj Pande जो हैं वो डिस्कशन कर रहे हैं यूएस आर्मी के साथ, उनके चीफ के साथ, और इसलिए 15 फेब को उनकी न्यूज़ चल रही थी हिंदू में, इसलिए मैंने क्वेश्चन ये फ्रेम किया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। इंटरनेशनल वाटर कॉन्क्लेव 2024 कहाँ कंक्लूड हुई? डायरेक्ट क्वेश्चन है, international water conclave 2024। If you know the answer you can mark it, you don't know you can not mark it, ठीक है। ऑप्शन है ईटानगर, कोहिमा, अगरतला, शिलोंग, मतलब सब नॉर्थ ईस्ट के ही ऑप्शन दिए हैं। करेक्ट आंसर मेघालय में, शिलोंग में, याद रखिएगा इंटरनेशनल वाटर कॉन्क्लेव 2024 हो रही थी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, वर्ल्ड, अभी जो मैंने बताया that is which countries along with India has been named as guest of honor in World Government Summit 2024 जो कि दुबई में हो रही है। तो क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं कि वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 कहाँ हो रही है? आंसर है दुबई। ओके, और दुबई में इंडिया जो है वो गेस्ट ऑफ ऑनर है और इंडिया के साथ दो ऐसी अदर कंट्रीज हैं जो गेस्ट ऑफ ऑनर है, मतलब तीन कंट्रीज हैं जिनको गेस्ट ऑफ ऑनर मिला है। तो दो अदर कंट्रीज और कौन सी हैं, ऑप्शंस आपके सामने हैं, मैं बता दूं। दो अदर कंट्रीज जो है याद रखिएगा टर्की एंड कतर। ओके, तो टर्की, कतर और इंडिया जो है वो गेस्ट ऑफ ऑनर है in world government summit that is holding in Dubai. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट, किस सिटी में कंट्री का पहला first copper made Bapu tower, ठीक है, copper made Bapu tower dedicated to Mahatma Gandhi locate किया गया है, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट भी है और जो लोग बिहार से देख रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपकी सिटी पटना में याद रखिएगा वर्ल्ड का पहला कॉपर मेड महात्मा गांधी का ये टावर जो है वो याद रखिएगा बापू टावर जो है 120 फीट टॉल बनाया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, When World Pulses Day celebrated, important है वर्ल्ड पल्सेस डे, इस पे क्वेश्चन को भी बहुत बार फ्रेम किया गया, वर्ल्ड पल्सेस डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं, और करेक्ट आंसर है टेंथ फेब को, ठीक है। थीम मैं आपको बताता हूँ वर्ल्ड पल्सेस डे की थीम क्या थी इस बार की, थीम थी pulses nourishing soils and people. तो थीम भी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ सकते हैं थीम क्या थी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, स्वाति पोर्टल अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया है स्वाति पोर्टल। मैं पूछा हूं इसका पर्पस क्या है, स्वाति पोर्टल का पर्पस क्या है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, इसका फुल फॉर्म भी मैं आपको बताऊंगा स्वाति पोर्टल का फुल फॉर्म क्या है। बट बता दूं स्वाति पोर्टल का जो एजेंडा है वो है to empower women in science and technology. This is one of the important question. मेरा मानना है ये क्वेश्चन यूपीएससी में फ्रेम किया जा सकता है आपके, ठीक है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी बहुत पूछता है। ओके, तो empower women in science and technology, मैं स्वाति प्लेटफॉर्म में डिटेल भी बता देता हूँ, क्योंकि क्वेश्चन डिटेल में भी आ सकता है। स्वाति का फुल फॉर्म है science for women a technology and innovation, ये फुल फॉर्म है, ठीक है। ये एक पोर्टल है जहां पर आपको एक ऑनलाइन पोर्टल है जहां पर आपको ये पता चलेगा इंडियन वुमेन्स और जो गर्ल्स हैं वो स्टेम फील्ड में कितनी है। कहेंगे स्टेम फील्ड मतलब, स्टेम फील्ड मतलब होता है साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स और मेडिसिन फील्ड में कितनी वुमेन्स या गर्ल्स जो है वो रिप्रेजेंट करती हैं, वो आपको एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में मिल जाएगा। इसका नाम है स्वाति पोर्टल। ओके, याद रखिएगा ये पोर्टल को लॉन्च किया गया है international day of women and girls, that is 11th Feb को सेलिब्रेट किया जाता है ये, इस दिन इसको लॉन्च किया है इस पोर्टल को, और इस पोर्टल को मेंटेन कर रहा है national institute of plant genome research जो कि न्यू दिल्ली में सिचुएटेड है, वो इसको मेंटेन कर रहा है। तो पूछा सकता है, सारी चीज़ें एग्जाम में आ सकती है, यूपीएससी थोड़ा डिफिकल्ट बनाता है तो हो सकता है ये सारे स्टेटमेंट्स वो यूज करें। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। पेटीएम ने अपना ई कॉमर्स को रीब्रांड कर दिया, नया नाम रख दिया है Paytm e commerce. After rebranding उसका नया नाम क्या है, ये मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। ऑप्शंस है, जिसको नहीं पता उनको पता होना चाहिए। पेटीएम ने अपना ई कॉमर्स का नाम चेंज कर दिया गया है पे प्लेटफॉर्म, क्या कर दिया, P A I, P play platform नाम कर दिया है। तो correct answer option number D, that is pay platform. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25। कुछ लोग सोचें टोटल कितने क्वेश्चन है, 34 ही क्वेश्चन है, इसका सारे क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। तो okay, which railway zone has appointed first trans women travelling ticket examiner, ठीक है, तो पहली ट्रांस वुमेन अपॉइंट किया है, वही मैं आपको बताऊं किसने अपॉइंट किया है, उसका नाम भी एस से है वुमेन का, और रेलवे भी कौन सा है, एस से, दैट इज सदर्न रेलवे। तो सदर्न रेलवे ने काम किया, मैं आपको बता देता हूं, वुमेन का नाम है एस ए सिंधु गणपति। ओके, और appointed as first trans women travelling ticket examiner by southern railway. Okay, southern railway ने काम किया है, तो ये भी एग्जाम में आ सकता है। ओके, नेक्स्ट अब आप यहां पर देख सकते हैं अभी गवर्नमेंट ने एक अवार्ड इंट्रोड्यूस किया है, ठीक है, किसके लिए, जो मॉडर्न इन्फ्लुएंसर होते हैं, जो क्रिएटर्स होते हैं, उनके लिए एक अवार्ड गवर्नमेंट डिक्लेयर कर रही है। ओके, अब गवर्नमेंट ये अवार्ड जो है इन्हीं को मिलेगा जो लोग रील्स वील्स बनाते रहते हैं, क्योंकि इनकी अच्छी फैन फॉलोइंग होती है।
एक जो एजुकेशन की चीज़ें बताते हैं उनको चांसेस कम है, क्योंकि रीज़न ये है कि वो इतना ज़्यादा उनको लोग नहीं देखते हैं। ओके, बट हमारी जनता मैक्सिमम क्या देखना चाहती है, जो आपके सामने इमेज बनी हुई है वही देखना चाहती है, और लोग इसी पर आप देखिए चीज़ें भी करते हैं, क्योंकि लोग पढ़ाई कम और ऐसी एक्टिविटीज़ को देखना पसंद करते हैं। ओके, और उसके लिए अब देखिए गवर्नमेंट ने भी एक अवार्ड डिक्लेयर कर दिया है। क्वेश्चन भी देखिए मैं जीएस में आपको बता रहा हूँ कि इस अवार्ड का नाम है, इसका नाम है option number A national creator award. But मेरा मानना है कि इन से आप इन्फ्लुएंस ना होएं, ओके, ये आपके पाथ गाइडर नहीं है, ओके, और आपको लाइफ में ये भी ठीक है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ कि ऐसी फील्ड गलत है, बट आपके लिए इन्फ्लुएंसर आप यही काम करने लगे और पढ़ाई लिखाई छोड़ दें, ये भी गलत है। क्योंकि याद रखिएगा, क्योंकि ये सब चीज़ों से आपको ऑफकोर्स लाइक शेयर ये सब चीज़ें मिल सकती हैं, बट जो आपको आगे चल के लाइफ में सीखना वो आप नहीं हासिल कर पाओगे, ठीक है। बट गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली एक अवार्ड डिक्लेयर किया, वो मैंने आपको क्वेश्चन बताया था, that is option number A national creator award. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 27, which city was recognised as water warrior? क्या डिक्लेयर किया? वाटर वॉरियर डिक्लेयर किया है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने। कमेंट बॉक्स में बताओ मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति कौन है at present minister of Jal Shakti? Okay, water conservation के एफर्ट्स की वजह से उसको वाटर वॉरियर डिक्लेयर किया गया है। डायरेक्ट क्वेश्चन है यूपी में, मेरा मानना है यूपी के जो स्टेट्स हैं, यूपी के जो एग्जाम है उसमें तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा और करेक्ट आंसर है नोएडा, क्योंकि यूपी का ही आंसर है नोएडा को वाटर वॉरियर डिक्लेयर किया गया है, वाटर वॉरियर, तो ये एग्जाम में आने के चांसेस थोड़े ज्यादा हैं। Okay, next question number 28, seventh Indian Ocean conference, seventh Indian Ocean conference, ये कॉन्फ्रेंस कहाँ हो रही है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। ये 2024 में कॉन्फ्रेंस हुई है पर्थ ऑस्ट्रेलिया, याद रखिएगा, that is Perth Australia. Direct static question है, थीम है towards a sustainable and sustainable Indian Ocean. Okay, और इसको ऑर्गेनाइज करता है Indian Foundation in collaboration of Ministry of External Affair and Department of Foreign Affairs और ट्रेड मिलके इस फंक्शन को, इस कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज करते हैं, जो कि पर्थ ऑस्ट्रेलिया में भी हुई है। ओके, नेक्स्ट, ये क्वेश्चन यूपीएससी असिस्टेंट कमांडेंट जैसे एग्जाम्स में आ सकते हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, इवन स्टेट सर्विसेज में भी पूछे जाते हैं। Which country declared national emergency due to mysterious oil spill off its coast? तो नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया क्योंकि ऑयल स्पिल की वजह से। कौन सी कंट्री है? ऑप्शंस आपके सामने है, मैं बता दूं टीएनटी इसका नाम है, that is Trinidad and Tobago, याद है टोबैको जो है उसने अभी रिसेंटली डिक्लेयर किया है, okay, because of oil spill. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country was honoured with the ninth GOV tech prize for its AI powered road safety initiative at the World Government Summit 2024? किसको यह अवार्ड दिया गया है याद रखिएगा, और आपको भी पता होना चाहिए प्राइम इंडिया, कतर और टर्की तीनों ही गेस्ट ऑफ ऑनर भी थे। करेक्ट आंसर है इंडिया, इंडिया को यह अवार्ड मिला है, इंडिया को मिला है, इसलिए आने की चांसेस थोड़े एग्जाम में ज्यादा है। Okay, next question, World Radio Day हम कब मनाते हैं? Again interesting question, World Radio Day हम सेलिब्रेट करते हैं 13th Feb को, याद रखिए 13th Feb को। इस बार की थीम थी radio a century informing entertaining and educating, याद रखिए century informing entertaining and educating, ये इस बार की 2024 की थीम थी। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं, which organisation unveil the grow initiative, ठीक है, grow initiative for agro forestry development aimed at Revitalising India's wasteland. तो इंडिया के वेस्टलैंड को अब प्रॉपर आप एग्रो फॉरेस्ट्री करने वाले हैं, उसके लिए ग्रो इनिशिएटिव लॉन्च किया है। किस ऑर्गेनाइजेशन ने इस ग्रो इनिशिएटिव को लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने देखिए, फॉरेस्ट सर्वे, एग्रीकल्चर, सब ऐसे ही ऑप्शन दिख रहे हैं, बट इसका करेक्ट आंसर है NITI Aayog is the correct answer. Okay, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए who is the vice chairman of NITI Aayog. ठीक है, नीति आयोग इस ग्रो इनिशिएटिव को अप्लाई कर रही है, इसलिए आपको याद रखना है। ठीक है, और इसके वाइस चेयरमैन कौन है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 याद रखिएगा, where did the prime minister announce the opening of a new CBSE office? CBSE का नया ऑफिस ओपन किया गया है ड्यूरिंग अहलान मोदी डायस्पोरा इवेंट। जिसको नहीं पता ये मोदी इवेंट कहाँ हो रहा है, ठीक है, वही उस वही इसका आंसर है, क्योंकि यहीं पर ये इवेंट भी हो रहा था। ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं, अबू धाबी, शारजा, दुबई, ठीक है, ये सब ऑप्शंस दिए गए हैं। इसका करेक्ट आंसर है अबू धाबी। ठीक है, that is option number A, Abu Dhabi. ठीक है, वहीं पर ये इवेंट भी हो रहा है, ये भी पूछ सकते हैं, तो ऐसे याद कर लेना। अहलान मोदी ये एक डायस्पोरा इवेंट था, मोदी जी ने बड़ी बड़ी बातें बोली, अरेबिक में ही मोदी जी ने बहुत स्पीच भी दी अपना अरेबिक लैंग्वेज में। ओके, तो ए से ए आपको याद रखना है। ठीक है, तो दुबई मत लगा देना जल्दबाजी में। ठीक है, इसका आंसर है अबू धाबी। ओके, और लास्ट क्वेश्चन है कि who assume the role of chairman और एमडी का रोल मिला है आईआरसीटीसी में। आई थिंक टिकट बुक करते हो तो आईआरसीटीसी तो सुना ही होगा। ठीक है, उसके एमडी और चेयरमैन कौन बने हैं? ठीक है, इसका करेक्ट आंसर डायरेक्ट बता रहा हूँ, याद करें जैन साहब, संजय कुमार जैन जो है आईआरटीएस ऑफिसर भी रहे हैं। याद रखिए आईआरटीएस जो है इंडियन रेलवे ट्रैफिक सर्विसेज के ऑफिसर हैं, 1990 बैच के हैं, उनको भी आईआरसीटीसी का एमडी बनाया गया है। ओके, तो यहाँ पर हमारा लेक्चर जितने भी weekly current affairs थी सारी बता दी है मैंने एक सिंगल लेक्चर में। ओके, कोई टाइम पास नहीं है, सीधे टॉपिक टू टॉपिक डिस्कशन है, कोई वेस्ट ऑफ टाइम नहीं है। आपको ऐसे इनिशिएटिव्स को लाइक जरूर करना पड़ता है, क्योंकि अगर आप ऐसे इनिशिएटिव्स को लाइक करेंगे लोग ऐसे ही लेक्चर्स आपके सामने बनाएंगे, ना कि आपका टाइम वेस्ट होगा। ओके, आपके याद रखिए लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिएगा, एग्जाम में इससे आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। ओके, अगर आपको ऐसे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं, आपको हमारा इनिशिएटिव पसंद आ रहा है, आप हमें कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, हमारा क्यूआर कोड है, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। If you want to donate आप हमें डोनेट कर सकते हैं। याद रखिएगा ये एक वॉलंटरी डोनेशन है, if you are not capable, आप नहीं भी करेंगे कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, उससे भी हमारी हेल्प होती है। But if you want to donate आप डोनेट कर सकते हैं। ओके, अब मैं बात करूंगा, आप कहेंगे सर ठीक है हमने ये weekly current affairs कर ली, ओके, याद भी कर लिया, but what about the general studies, what about polity, geography, history, economics, इन सब का क्या करें? ठीक है, और फिर क्या नोट्स भी मिल सकते हैं क्या हमको हार्ड कॉपी के फॉर्म में? तो बिल्कुल हमारा एक नया कोर्स हमने लॉन्च किया, याद रखिए, जहां पर आपको hard copy hand written notes सारे आपको मिलेंगे, क्योंकि हम जो बुकलेट्स प्रोवाइड करते हैं वो हैंड रिटन होती हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं मॉडर्न हिस्ट्री की बुकलेट है, ठीक है, आप देख सकते हैं एनवायरनमेंट की बुकलेट है, ये सारी बुकलेट्स जो है सारी याद रखिए हैंड रिटन है, मतलब इनको बिल्कुल टोटली अपडेट करके इनको लिख के हमने प्रोवाइड किया, मतलब इसमें फालतू चीज़ें नहीं है, सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट, ठीक है, इंडियन पॉलिटी, ठीक है, लेंदी बुक्स नहीं है, इनको आप गो थ्रू करके एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। तो ये तो आपको नोट्स मिलेंगे ही, ठीक है, और उसके टोटल 14 बुकलेट, बट साथ साथ में आपको video lecture classes, polity, geography, history, economics सब की वीडियो लेक्चर क्लासेस भी मिलेंगी। तो कंप्लीट कोर्स है ये। ये कोर्स कहाँ से मिल सकता है, ये आपको मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जिसका लिंक दिया हुआ है, नाम है Dewashish Classes। आप या तो वहाँ से बाय कर सकते हो। If you want to enquire, आप क्वेरी करना चाहते हो या पूछना चाहते हो तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी नीचे मेंशन है, उस पर भी आप व्हाट्सएप कर सकते हो। मैं इसके बारे में आपको डिटेल्स दे सकता हूँ, आप डायरेक्टली जाके बाय कर सकते हो, आपको नोट्स भी मिलेंगे, क्लासेस भी मिलेंगी, ठीक है। तो आप जाकर एप्लीकेशन में सारी इंडिविजुअल सब्जेक्ट की भी क्लासेस आपको अवेलेबल हो जाएंगी। अगर आप नोट्स हार्ड कॉपी के फॉर्म में नहीं खरीदना चाहते, सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में खरीदना चाहते हो, तो उसकी भी पीडीएफ हम आपको अवेलेबल करा देंगे हैंड रिटन नोट्स की, ओके, याद रखिएगा, ठीक है। आगे अगर बात करता हूँ मैं यूपीएससी एग्जाम की, आपको पता होगा यूपीएससी का एग्जाम है, ओके, और इसकी तैयारी आप लोग कर रहे होंगे या आपको एग्जाम देना है या अगले साल देना है, तो मैं आपको यूपीएससी प्री प्लस मेंस का कंप्लीट पैकेज लाया हूं, जहां पर लाइफ टाइम एक्सेस मैं आपको दे रहा हूं। लाइफ टाइम मतलब एक बार परचेस कर लिया, उसके बाद आपको दोबारा कोर्स को परचेस करने की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी, लाइफ टाइम एक्सेस रहेगा, प्री रहेंगी क्लासेस, मेंस की क्लासेस रहेंगी, आंसर राइटिंग रहेगा, ऑप्शनल क्लासेस भी मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो कंप्लीट कोर्स आप जाकर एप्लीकेशन से बाय कर सकते हैं। याद रखिए अगर आप डायरेक्टली बाय करना चाहते हो तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, ओके। ये लेक्चर जो था एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था जो मैंने पढ़ाया, मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन भी दी, इसका पीडीएफ भी आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। इसके बाद याद रखिएगा आप कोई अदर चैनल्स को फॉलो नहीं भी करेंगे तो चलेगा, यहीं से आपको सारी चीज़ें एग्जाम में देखने को मिलेगी। आप मेरे बाकी चैनल को भी विजिट करिए, मतलब बाकी प्लेलिस्ट को विजिट करिए, आपको देखने को मिलेगा। हम एक यूपीएससी की भी सीरीज चला रहे हैं जहाँ पर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करा रहे हैं, तो उस सीरीज़ को भी आप देखिए, उसको नहीं देख पा रहे हैं तो उसको भी देखिए, एग्जाम पर्सपेक्टिव से वो भी इंपॉर्टेंट है, ओके। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए, हम आपके कमेंट्स का इंतजार करते हैं। कोई जो डाउट क्वेरी है वो तो आप बताएंगे ही, प्लस जो मैंने आपसे क्वेश्चंस पूछे हैं उनको भी कमेंट करके आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो को लाइक जरूर करें, फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही लेक्चर्स आपको एग्जाम के लिए हमारी तरफ से मिलते रहेंगे, ओके। नोट्स क्लासेस के लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा या मेरे व्हाट्सएप पे आपको कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। सो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।